नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Arihant Online Academy पर। और इस वीडियो में हम देखने वाले हैं shell sort, right, very very important. पिछला वीडियो जरूर देखें इंसर्शन सॉर्ट का, उसी का एक मॉडिफाइड वर्जन आप इसे बोल सकते हैं। तो बेसिकली Shell Sort की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर मेरा ओरिजिनल साइज अभी 10 है, राइट। 10 का वैल्यू मैं 8 ले सकता हूँ क्योंकि यहाँ पर मेरे पास 8 एलिमेंट्स है, राइट। 0 1 2 3 4 5 6 and 7, तो टोटल 6 एलिमेंट्स, 8 एलिमेंट्स मेरे पास यहाँ पर है, राइट। Now यहाँ पर प्रॉब्लम इंसर्शन सॉर्ट में क्या है कि अगर कोई भी स्मॉलेस्ट एलिमेंट लास्ट वाली पोजीशन पे होता है तो मैं n square time लग जाता है उस पर्टिकुलर एलिमेंट को फर्स्ट पोजीशन पे लाने के लिए। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं एक लिस्ट एज्यूम करूं रिवर्स एग्जैक्टली, जैसे कि let's say 17, 15, 11, 5, 3, 2, 1, इस केस में 1 जो है वो बिल्कुल स्मॉलेस्ट एलिमेंट है। अब मुझे इसे असेंडिंग ऑर्डर में अगर अरेंज करना है और अगर मैं इंसर्शन सॉर्ट का यूज कर रहा हूं तो मुझे order of n square time लगेगा इस 1 को अपनी करेक्ट पोजीशन जो कि फर्स्ट पोजीशन है वहां पर लाने के लिए, राइट। तो उसके लिए एक मॉडिफाइड वर्जन तैयार किया गया है जिसे हम बोल रहे हैं। इसमें कॉन्सेप्ट ये है कि फर्स्ट टाइम फर्स्ट इटरेशन में हम n का वैल्यू n/2 से डिवाइड करेंगे, उसके बाद n/4 से, और ये प्रोसेस हर बार 2 से डिवाइड होती जाएगी। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर आपको दो कंसेक्यूटिव एलिमेंट को कंपेयर ना करते हुए n/2th element में इस एरे को डिवाइड करना है, वो दो एलिमेंट कंपेयर करने हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर अभी n की वैल्यू 8 है तो n/2 की वैल्यू हो जाएगी 4। इसका मतलब है मैं 0th element को फोर्थ वाले एलिमेंट से कंपेयर करने वाला हूँ, that is 32 को मैं कंपेयर करूंगा इस 3 से। गेटिंग it, आप देखोगे कि ये जो 3 है और ये जो 32 है, 3 is smaller तो 3 यहाँ पर आ जाएगा और 32 यहाँ पर आ जाएगा। इसके बाद में ये जो 45 है इसको कंपेयर करने वाला हूँ 21 से, क्योंकि 21 स्मॉलर है 45 से, तो मैं इन दोनों को स्वैप कर दूंगा, तो 21 यहाँ पर आ जाएगा और 45 इधर आ जाएगा। अब अगला एलिमेंट है 17 और 14, 17 अगेन स्मॉलर है, 17 को मैं 40 से रिप्लेस कर दूंगा और यहाँ पर 40 आ जाएगा, राइट। उसके बाद है 16 एंड 11, तो 11 ऑलरेडी स्मॉलर है तो यहीं पे रहेगा ये, और 16 11 से बड़ा है तो ये यहाँ पर आएगा, राइट। तो ये हो गया आपका इटरेशन 1, जिसमें मैंने n/2 किया था, हर फोर्थ एलिमेंट को कंपेयर किया। इस बार n/4, इस बार n/4 करूंगा तो n का वैल्यू n/2 करने से 4 हो गया था, वापिस n/2 अगर मैं करूंगा तो ये हो जाएगा 2। इस बार हर सेकेंड एलिमेंट को मैं कंपेयर करूँ, it means that इस 3 को कंपेयर करूंगा इस 17 से, because अगर आप इनका इंडेक्सिंग देखेंगे तो 0 1 2 3 4 5 6 7, हर सेकेंड एलिमेंट को कंपेयर करना है। 3 एंड 17, तो 3 और 17, 3 ऑलरेडी स्मॉलर है, वो अपनी करेक्ट पोजीशन पे रहेगा। 21 और 11 को कंपेयर किया जाएगा तो 11 और 21 में से 11 स्मॉलर है और राइट पोजीशन पे है, तो इसे स्वैप कर देंगे, 11 लेफ्ट साइड में आ जाएगा, 21 यहाँ पर आ जाएगा, राइट। उसके बाद अगर आप देखोगे तो ये फोर्थ एलिमेंट है, इसे मैं सिक्स्थ एलिमेंट से कंपेयर करने वाला हूँ। ईच सेकेंड एलिमेंट, तो 32 अपनी सही जगह पे है क्योंकि असेंडिंग ऑर्डर में है 40 के कंपैरिजन में, और इस 45 को 16 से कंपेयर करूंगा मैं, तो 16 स्मॉलर है तो 45 को हम इससे रिप्लेस कर देंगे, राइट। सो ये हो गया मेरा इटरेशन 2। Now वापिस से मुझे क्या करना है, n by 2, तो n का वैल्यू अभी 2 था, 2 बाई 2 मतलब फर्स्ट। अब मुझे क्या करना है, हर एक एलिमेंट को कंपेयर करना है, just like insertion sort. Now 3 and 11 they are at correct position, 11 and 17 they are at correct position, 21 and 17 they are at correct position, 32 and 21 they are at correct position, 32 and 16 they are not at correct position. तो मुझे क्या करना होगा, 16 और 32 को इस टाइप से रिप्लेस करना होगा, राइट। उसके बाद 32 and 40 they are at correct position, 40 and 45 they are at correct position, right. Again what I need to do, you can understand जब तक ये 1 हो गया है। अब वापिस से हमें 3 and 11, that is 3 11 17, this time 16 would be here, 21 would be here, 32, it's just like insertion sort now. और ये जो 21 है और 16 it is okay, but इस बार 3 11 16 ये दोनों स्वैप हो जाएंगे, 17 21 32 40 and 45, right. So each time हमें जो अरे का साइज है वो 2 से डिवाइड करना है। ओरिजिनली 8 था, 8 तो ये हो गया 4, इसको वापस से 2 से डिवाइड किया, हर सेकेंड एलिमेंट को कंपेयर कर रहे हैं, वापस 2 से डिवाइड हुआ, हर फर्स्ट एलिमेंट को हम कंपेयर कर रहे हैं, right. That is the concept. इसका कोड अगर आप देखेंगे तो हमने फॉर लूप लिया हुआ है और आप देखेंगे कि हम अरे के एलिमेंट्स को रीअरेंज करेंगे n by 2 n by 4 till 1 for int interval n by 2, मतलब हर सेकेंड इंटरवल पे हमें क्या करना है, एलिमेंट को कंपेयर करना है जब तक इंटरवल का वैल्यू ग्रेटर देन 0 है, और उसे अपडेट कैसे करना है, हर बार डिवाइड बाय 2 करना है। तो अगर n का वैल्यू इनिशियली 8 है वो नेक्स्ट टाइम 4 हो जाएगा, नेक्स्ट टाइम वो 2 हो जाएगा, then 1 हो जाएगा। इसी टाइप से अगर आपका कोई भी एलिमेंट है वो इंटीजर में हो जाएगा, 7 है तो भी 4 हो जाएगा, 3 हो जाएगा, right, that is the thing. उसके बाद ये जो फॉर लूप है यहाँ पर आप 1 बाय 1 इंट I को वैल्यू असाइन कर दिया अपने इंटरवल की। इनिशियली आपका इंटरवल फोर्थ का है, हर फोर्थ एलिमेंट क्या होगा आपका, हर फोर्थ एलिमेंट आपका यहाँ पर चेक होगा।
और कंडीशन चेक होगी कि वो ग्रेटर है या नहीं है, और +1 +1 करेंगे मतलब कि यहाँ पर जैसे आप देख सकते हो +1 मतलब ये वाला फोर्थ एलिमेंट जो है इससे कंपेयर हुआ 32 11 से, राइट, 33 से, +1 किया मतलब 45 कंपेयर होगा 21 से। लाइक वाइज that हम यहाँ पर ये प्रोसेस फॉलो कर रहे हैं। उसके बाद क्या होगा, जब ये कंप्लीटली लास्ट पोजीशन तक आ जाएगा, जब मतलब आई का value less than n fail हो जाएगा, तो हम क्या करने वाले हैं, उसके बाद ये जो आपका ऊपर वाला अपर लूप है उसमें इंटरवल का वैल्यू डिवाइड बाय 2 कर देंगे, तो अब ये 4 की जगह 2 हो जाएगा और आई का वैल्यू इंटरवल 2 हो जाएगा। तो अब हम हर सेकेंड एलिमेंट को कंपेयर करेंगे। कंपैरिजन में एवरी टाइम हम क्या कर रहे हैं, लेफ्ट वाले एलिमेंट को चेक कर रहे हैं कि वो बड़ा तो नहीं है राइट वाले से, अगर ऐसा है तो उन्हें स्वैप करना है, राइट। और वन बाय वन इस प्रोसेस को आप इस तरीके से फॉलो करेंगे। लास्ट में आप फॉर लूप का यूज करके जो आपका अरे है उसके सारे एलिमेंट्स प्रिंट कर सकते हैं, राइट। तो that is the concept of shell sort. अब अगर हम बात करें इसमें टाइम Complexity Analysis की, तो अगर बेस्ट केस की बात करूं तो it would be order of log n, n log n, it would be order of n log n। ये उस केस में जब ऑलरेडी वो सॉर्टेड है, जब आपका जो सीक्वेंस है वो ऑलरेडी सॉर्टेड है, उस केस में आपको सिर्फ 1 को 4 से 2 को 5 से ये कंपेयर करना है, बट कोई भी स्वैपिंग नहीं होगी। तो order of n log n time में आप इसे परफॉर्म कर सकते हैं। लेकिन अगर यही आपका वर्स्ट केस हो गया या एवरेज केस की अगर मैं बात करूं तो एवरेज केस में order of n log n का स्क्वायर हम इसलिए लिख सकते हैं क्योंकि जम्बल्ड एलिमेंट्स में हमें कुछ स्वैपिंग करने की जरूरत होगी। लेकिन वर्स्ट केस में ये ऑर्डर ऑफ एन स्क्वायर ही होगा क्योंकि कंप्लीटली हमें लास्ट से लेके फर्स्ट तक, मतलब n-1 फिर n-2 till 1, सो 1 से लेके n-1 तक हर बार स्वैपिंग्स की जरूरत होगी। That is nothing but order of n square. Space complexity की अगर हम बात करें तो कोई भी एक्स्ट्रा स्पेस हम इसमें यूज नहीं कर रहे हैं, तो स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी जो होगी आपकी Shell Sort के केस में वो होगी ऑर्डर ऑफ 1 कांस्टेंट, और ये एल्गोरिथम स्टेबल है, स्टेबल है तो ये एल्गोरिथम स्टेबल नहीं है, it means that कोई भी सेम एलिमेंट अगर आएंगे तो उनका सीक्वेंसेस चेंज हो सकता है, that is the thing, right. Okay, कोई भी कंफ्यूजन या क्वेरी है तो you can ask freely in the comment section. Do stay tuned with such more videos and lectures. Have a very nice day. Jai Hind, Jai Bharat.